नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gaam Guhaand में। मैं अनिरुद्ध चौहान। कल से एक छोटी सी क्लिप वायरल हो रही है जिसमें भारतीय जनता पार्टी के सांसद Ramesh Bidhuri जी बहुजन समाज पार्टी के सांसद दानिश अली जी को कुछ शब्द कह रहे हैं। बड़े आपत्तिजनक शब्द थे। मुल्ला कहा गया, उग्रवादी कहा गया, आतंकवादी कहा गया। मुसलमानों के लिए शब्द हमेशा यूज होते आए हैं, लेकिन चंद चंद दिनों पहले जब दिल्ली में किसान धरना दे रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, उनके लिए भी इसी तरह के शब्द इस्तेमाल किए गए। उनको भी उग्रवादी, माओवादी, खालिस्तानी, पाकिस्तानी, काम न करने वाले, कमेरे वर्ग को जब इस तरह की बात कही जाएंगी, देश के लिए लड़ने वालों को जब इस तरह की बात कही जाएंगी, और जिस मुस्लिम कम्युनिटी ने देश को मिसाइल मैन दिया हो, जब उनको इस तरह की बात कही जाएंगी, और वो भी उस मंदिर में जहां लोकतंत्र की बात होती हो, जहां मानवता की बात होती हो, तो फिर क्या है? आप समझ सकते हैं हमारा देश किस तरफ जा रहा है। जहां सवाल होने चाहिए थे दो करोड़ रोजगारों को लेकर, बहन बेटियों के साथ हो रहे बलात्कारों को लेकर, शिक्षा को लेकर, भारत आगे कैसे बढ़ेगा इसको लेकर, एमएसपी मिलेगी कि नहीं मिलेगी इसको लेकर, वहाँ इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वही मुल्ले तू बाहर निकल, तुझको देखता हूँ। हमारे साथ में कुछ आ, किसान मौजूद हैं और सबसे पहले जो Nahid Hasan है, कैराना विधायक, उनकी प्रतिनिधि हैं Iqra Hasan जी, उनसे बात करेंगे शुरू में उनको क्या लगता है और वो किस तरह से सोच रही हैं इस बयान पर। और उन्होंने भी, क्योंकि वो वकालत करके आई हैं लंदन से, एलएलएम करके आई हैं, तो उन, उनको ज़्यादा नॉलेज है इस बारे में कि इस तरह के शब्द बोलने चाहिए या नहीं। नमस्कार जी।
हाँ जी। देखिए, बहुत ही निंदनीय घटना ये हुई है और ख़ासकर इसका बड़ा प्रभाव है क्योंकि ये हमारा जो नया लोकतंत्र का मंदिर जो बना है उसमें हुआ है ऐसा। तो और जब संसद में ही ऐसी भाषा का इस्तेमाल होगा तो ये मानिए कि जो राह चलते लोग हैं, जो सड़क पर आम आदमी जो गुजर बसर कर रहा है, उसके साथ क्या-क्या होता होगा। तो इसमें कड़ी से कड़ी उनके उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, उनको सस्पेंशन उनका होना चाहिए। क्यों और मुझे लगता है इसमें प्रधानमंत्री जी को आगे बढ़कर आश्वासन पूरी ही कौम को, कम्युनिटी को देना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल हमारे लिए बहुत बड़ी बात है कि हम जिस देश के लिए, जहाँ जिस देश की धरती में हमारे पूर्वजों का खून मिला हुआ है, वहाँ पर आज हमें ऐसी बातें सुनने को मिलेंगी वहाँ के संसद में, और बाकी आम जगह पर चाहे जो भी हो, लेकिन अगर संसद में ही ऐसा हो रहा है तो इसका एक बहुत बुरा प्रभाव पूरे ही समाज पर जाता है। फिर इसको एक नॉर्मलाइज कर दिया जाएगा इन बातों को। तो इस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हमारी मांग है। और उनका बिधूड़ी जी का जो बयान था वो सुनकर बहुत ही अफसोस हुआ कि किस दिशा पर भाजपा वाले हमारे देश को ले जा रहे हैं। क्या यही सभ्यता आरएसएस की है? यही उन्हें सिखाया जाता है कि सिर्फ जो उनके बात कहे उन वही इस देश में रहने के हकदार हैं। फिर लोकतंत्र किस लिए है? फाड़ के फेंक दीजिए कॉन्स्टिट्यूशन को। अगर हमें यहाँ जीने का अधिकार नहीं है तो फिर कोई मतलब ही नहीं बनता है किसी चीज़ का। और अब जैसी ये का ये हुआ है ये वारदात, इसी तरह की और आती जाएंगी और फिर धीरे धीरे इनको नॉर्मलाइज कर दिया जाएगा। तो हमारी मांग है कि प्रधानमंत्री जी आकर इस बात को अपनी निंदा इस पर व्यक्त करें और उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने का काम करें।
ऐसा पहले भी हुआ है कई बार कि मुस्लिमों को बोला गया है, लेकिन अब की बार पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी सांसद को बोला गया है और वो भी उस मंदिर में जहाँ लोकतंत्र की बात होती हो। लेकिन आप मांग कर रही हैं और भी बहुत सारे लोग इसके ऊपर मांग करने के लिए कह रहे हैं कि उनको या तो हटा दिया जाए, इस्तीफा दे दिया जाए, बड़े बड़े पत्रकार भी उसके बारे में पूछ रहे हैं। लेकिन ये एकदम से कैसे हो गया? पिछले दस सालों में ही हिंदू मुस्लिम वाली भावना इतनी जागृत हो गई है कि हर कोई चाहता है कि मैं हिंदू हूँ, हिंदू हिंदू दिखाना चाहता है, मुस्लिम खुद को मुस्लिम दिखाना चाहता है। या तो फिर चुन लिया जाए दोनों चुनने की, मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, भारतीय है ही नहीं। अगर छोटी सी प्रोटेस्ट करनी होगी तो मुस्लिम भी टोपी लगा कर आएंगे, अगर हिंदुओं को करनी हो तो हिंदू तिलक लगा कर आएगा और गमछा डाल कर आएगा भगवा। क्या कोई भारतीय नहीं बनेगा? आप क्या सोचती हैं इसके बारे में?
देखिए, इस राजनीति का प्रचलन भाजपा का चलाया हुआ है, वही इस तरह की भेदभाव वाली और धर्म के ऊपर राजनीति का हमेशा से उन्हीं का उद्देश्य रहा है, क्योंकि ये लोग किसी को भी उनका अधिकार नहीं देना चाहते। इन बातों में उलझाकर ये हमें, हमारे देश को प्रगति पर जाने से रोक रहे हैं। और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, एक आइडेंटिफिकेशन जो हो गया है, अपनी अपनी आइडेंटिटी को सब लोग इस्तेमाल करने लगे हैं, ये बहुत ही गलत बात है। और इससे हमारे जो फ्यूचर है, हमारा मुस्तकबिल ऐसे रास्ते पर जा रहा है जहाँ से वापस आना फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब हम ऐसी स्थिति में आ गए हैं कि 2004 तक हमारा देश जहाँ था, आज हम 20 साल और पीछे चले गए हैं उससे, जिस इसी गंदी राजनीति की वजह से। और ये तरह तरह की छोटी छोटी हिंसा जिन पर जब तक हमारे प्रधानमंत्री, अब वो सबके प्रधानमंत्री हैं, वो केवल भाजपा के नहीं हैं, ना वो केवल आरएसएस के हैं, जब तक वो आश्वासन नहीं देंगे तब तक ऐसी घटना और होती रहेंगी। जिस तरीके से लिंचिंग एक तरीके से अब नॉर्मलाइज हो गई है, आप रोज़ नई घटना सुनेंगे, ट्रेन में हो गया, अब राजस्थान में हो गया, कहीं ना कहीं लिंचिंग की रोज़ की घटना इतनी ज़्यादा हो गई है कि प्रभाव भी होना अब उनका बहुत कम हो गया है। तो इसी तरीके से अब ये जो गाली गलौच का मामला है, ये आज संसद में हुआ है, तो कल को आम सड़क पे तो आप सोचिए क्या हाल रहेगा। तो इन तरह की घटनाओं को हमारे जो देश के प्रधानमंत्री हैं उनको खुद इन पर संग, वो लगाना चाहिए, रोक लगानी चाहिए। और बहुत ही वो हर हर बात पे वो मन की बात करते हैं। तो जब देश में ऐसी ऐसी घटना आ रही है जिससे देश का पूरे ही दुनिया में नाम गंदा हो रहा है, तो इस पर क्यों नहीं वो आकर कुछ बोलते हैं? तो बिल्कुल, लेकिन जो सरदार होता है वो ही अपने देश को आगे लेकर चलता है, सही राह पर दिखाकर चलता है। आज अगर हमारा देश धर्मों में बट गया है तो इसका पूरा का पूरा योगदान प्रधानमंत्री जी को जाता है।
डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर साहब ने, जिन्होंने देश का संविधान लिखा है, उन्होंने भी कहा था कि हमारे लोगों को और ख़ासकर ओबीसी, एससी, एसटी को केवल और केवल धर्म के नाम से डराया जाएगा। भगत सिंह जी ने भी यही कहा था जब वो जेल में बंद थे कि मुझे डर ये नहीं कि गोरे चले जाएंगे, मुझे डर इस बात का है कि गोरों के बाद ये देश के गोरे बैठ जाएंगे और फिर हमारे देश को हिंदू मुस्लिम में तोड़कर फिर राज करेंगे। अब अंग्रेज तो यहाँ से चले गए, डिवाइड एंड रूल की परिभाषा भी खत्म हो चुकी है, लेकिन फिर से डिवाइड एंड रूल आ गया है। ये हिंदू है, ये मुसलमान है, हर व्यक्ति, मैंने बहुत सारी घटना इस तरह की देखी है, ट्रेन में, बस में या फिर कहीं बैठे हुए, उससे नाम पूछा जा रहा है। आप बाइक से जा रहे हैं, आपको रोका जाएगा, क्या नाम है? मेरा नाम तो अनिरुद्ध है। अगले पिछले वाला ने बताया मेरा नाम तो आमिर है। वहीं से गड़बड़ शुरू हो जाती है। नाम पूछने तक की भी नौबत आ गई, क्यों हो रहा है ऐसा?
जैसा आप बता रहे हैं, अंग्रेज़ों के साथ जब हमारा स्वतंत्रता का हमारी जंग चल रही थी, उस टाइम पर क्योंकि वो गोरे थे तो आइडेंटिफिकेशन वो था कि वो गोरे हैं और हम सब एक जैसे हैं, वो हमारी यूनिटी का फैक्टर बन गया था। अब इसी हिसाब से अब ये लोग जो आ गए हैं, जो अब असली तानाशाह हमारे ऊपर आकर बैठे हैं, ये और हम, ये हमारे बीच के ही लोग हैं जो बचपन में साथ भी खेले होंगे, पड़ोसी भी रहे होंगे, आज उन्हीं में इतना जहर घोल दिया। अब हम सब का रहन सहन, खाना पीना सब एक जैसा है, तो आइडेंटिफिकेशन करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप अपने कपड़ों से, रंगों से, खान पीन से, इनसे आइडेंटिफाई कर रहे हैं, आप नाम पूछ पूछ कर उन पर अत्याचार कर रहे हैं। तो ये सब जो इस प्रकार की राजनीति जो पूरे समाज में लाई गई है, ये अब राजनीतिक नहीं रहा है, अब ये सामाजिक कर दिया है। और ये करने का पूरा क्रेडिट भाजपा को जाता है, उनकी राजनीति को जाता है। अब आगे चुनाव आने वाला है, तो हमारे देश को, सब युवाओं को, हर जाति के लोगों को ये सोचना चाहिए कि ये किस तरह के लोग हैं। अभी जो नया नए संसद में जब एक और बात आई थी, इन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन की कॉपी दी थी सभी को, तो उसमें ना तो सेक्युलर वर्ड था ना सोशलिस्ट वर्ड था। तो ये किस दिशा पे हमारे देश को ले जाना चाह रहे हैं, ये आज हमारे सामने और बहुत चिंता का विषय है। तो इसमें हमें जो भी जागरूक हमारे देश के नागरिक हैं, सभी लोगों को सोचना चाहिए कि कल को ये हम हमारे संविधान के साथ छेड़छाड़ करेंगे, हमें हमारे अधिकारों से वंचित करने का काम करेंगे। तो इनको तो यहीं पे रोकने का हमारा सबका ये दृढ़ निश्चय होना चाहिए कि इनके कदमों को यहीं रोका जाए, आगे ना इन्हें बढ़ने दिया जाए।
वो तो आ रहे हैं, 2014 में आए, फिर आ गए, ऐसी ऐसी बात की, झूठ बोला वो तो सबको ही पता है। 2019 में फिर आ गए, अब 2024 की तैयारी में भी दबा कर लगे हुए हैं, उसमें भी लगता है आ ही जाएंगे। जिस तरीके की बातें चली हुई है उनसे, उसको देखकर तो यही लगता है। कमज़ोर क्यों नहीं हो रहे? जो गठबंधन बना है, जो विपक्ष है, वो इतना कमज़ोर क्यों है कि अखिलेश यादव जी वो चुप बैठ जाते हैं, थोड़े बहुत जयंत चौधरी बोलते हैं या फिर rahul Gandhi. आप देख रहे होंगे किस तरीके से उन्होंने रैलियां की हैं। वो तो छोटे छोटे चुनाव में भी जाते हैं। योगी जी तो अभी चेयरमैन के चुनाव थे, उसमें भी आ गए प्रचार के लिए। वो खुद आना नहीं चाहते, या तो उनको ऐसी इतनी पसंद आ गई है ना उनको किसानों की चिंता। अब धरना शामली में भी चला हुआ है, पहले भी चल रहे थे उनके समय में भी। ऐसा क्यों हो रहा है सबके साथ ही?
और क्या आरएसएस इतनी मजबूत हो गई है कि वो पूरी दुनिया में उन्होंने अब कनाडा के साथ छेड़ दिया है। रूस भारत का इतना अच्छा मित्र था, उसको पीछे हटा दिया है। अमेरिका के राष्ट्रपति आए, वो दूसरे दिन ही निकल लिए।
नहीं, देखिए, राजनीति में सब लोग विपक्ष का जो रोल है, ये लोग विपक्ष को दबाने का काम करते हैं। अगर कोई आदमी बोलता है तो उस पर झूठे सच्चे मुकदमे लगा दिए जाते हैं। अब rahul Gandhi जी को इन्होंने सस्पेंड कर दिया था, उन पर जो उन्होंने क्या बात कही थी, जो उन्होंने कहा था उसको अगर आप बिधूड़ी जी के बोलों से कंपेयर करें तो कुछ भी नहीं कहा था उन्होंने। तो ऐसा उन पर इतनी कार्रवाई, क्योंकि सारा जो भी ईडी और पुलिस, सीबीआई सब इनके अंडर में है। तो ये छोटे बुरे, छोटे बड़े, झूठे सच्चे हर तरह के आरोप लगाकर, आप यूपी में ही देख लीजिए कितने, मेरे खुद के साथ, हमारे परिवार के साथ ऐसा हुआ है। मेरे भाई पर इतने झूठे मुकदमे इन लोगों ने लगाए। जो भी कोई बोलेगा इनके सामने, इनके पास अब एक फंडा है कि ये उसको झूठे सच्चे मुकदमे में फंसाकर उसकी बोलती बंद करने का काम करेंगे। तो इनके पास से जब तक ये ताकत नहीं जाएगी, हम इनसे अगर अभी कमज़ोर बिल्कुल हैं क्योंकि हम विपक्ष में हैं, हमारी ताकत हमारा वोट है, हम इन्हें अगर हरा सकते हैं वोट के दम पे हरा सकते हैं, वोट हमारी ताकत है। हम इन्हें लाठी और उसके दम से नहीं हटा सकते, बस वोट के दम से हटा सकते हैं, उसी का उम्मीद है हमें। और इस बार जो गठबंधन बन रहा है, सभी लोग अपने जो निजी फ़ायदे और नुकसान हैं उन्हें पीछे हटाकर देश के बारे में सोच रहे हैं, और उम्मीद ये है कि इस बार हम ये सरकार को हटाने में बिल्कुल कामयाब होंगे इंशाअल्लाह।